नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel पर। और आज आपके लिए पटवारी और अन्य पदों के लिए भर्तियां निकल के आ चुकी हैं। जी हाँ दोस्तों, आप आवेदन करना ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है, तो आप जल्दी से जाके अप्लाई कर सकते हैं। और इसके लिए नई नई नोटिफिकेशन हर रोज़ पाने के लिए आप हमारी वेबसाइट को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिसके लिए आपको जाना होगा हमारी वेबसाइट www.cluey.com। वहाँ पे जाके आप चेक कर सकते हैं, पूरी डिटेल में हर एक इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। जल्दी से जाइए, जाके चेक कर लीजिए। मैं आपके लिए नए नए रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन लेकर आता ही रहता हूँ, हर एक नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा हमारी ही वेबसाइट पर। तो जल्दी से जाके गूगल में टाइप के लिए www.cluey.com। और इसके अलावा मैं आपको बता देना चाहता हूँ और के रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन जिनको मैंने वीडियो के रूप में अपने चैनल पर अपडेट कर दिया है, आप जाके चेक कर सकते हैं। तो चलिए आपको ले चलते हैं रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन की तरफ। तो सबसे पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को, जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकन भी दबा दीजिएगा। तो ये नोटिफिकेशन ऑलरेडी रिलीज़ हो चुका है, जिसको अप्लाई करना स्टार्ट हो चुका है 27 मई से और एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुकी है। और इसके लिए लास्ट डेट जो है 3 जुलाई 2021 रहेगी। सो इसके लिए all male and female candidate eligible हैं, वो अप्लाई कर सकते हैं। एडवर्टाइजमेंट नंबर 032021 है रहेगा। और इसके लिए आपको सबसे पहले बता दूँ, जो पटवारी की रिक्रूटमेंट के लिए आप देखना चाहते हैं, उसके लिए जो पोस्ट आउट करी गई हैं वो मैं आपको डिटेल में एक बारी बता देता हूँ। तो सबसे पहले पटवारी में जो पोस्ट आउट की गई हैं, 10 पोस्ट आउट कर दी गई हैं। जी हाँ दोस्तों, हेड क्लर्क की 12 पोस्ट आउट की गई हैं, काउंसलर की 50 पोस्ट जो है आउट की गई हैं। और इसके अंदर junior assistant lower division clerk की 278 पोस्ट हैं। और इसके अलावा assistant teacher primary, assistant teacher nursery के लिए 554 पोस्ट हैं। और अगर हम बात करें टीजीटी ट्रेन ग्रेजुएट ट्रेनिंग की, तो इसके लिए छः हज़ार तीन सौ अट्ठावन पोस्ट जो है आउट करी गई है। जी हाँ दोस्तों, इसके लिए अप्लाई करना ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है, तो आप जल्दी से जाके कर लीजिए। और इसके अलावा बताना चाहूँगा, जो इसके लिए वेतन आपको दी जाएगी पटवारी के लिए, वो लेवल सिक्स के अकॉर्डिंगली पैंतीस हज़ार चार सौ से लेके एक लाख बारह हज़ार चार सौ दी जाएगी। और अगर आपकी एज इक्कीस से लेके सत्ताईस तक है तो आप आराम से अप्लाई कर सकते हैं। हेड क्लर्क के लिए अगर हम बात करें, पैंतीस हज़ार चार सौ से लेके एक लाख बारह हज़ार चार सौ रहेगी और एज लिमिट तीस साल से लेके अब तक आप आराम से अप्लाई कर सकते हैं, अगर अब आपकी मैक्सिमम एज तीस साल है। काउंसलर के लिए पैंतीस हज़ार चार सौ से लेके एक लाख बारह हज़ार आपकी जो है सैलरी रहेगी और तीस ईयर तक की उम्र तक आप आराम से अप्लाई कर सकते हैं। Junior assistant lower division clerk के लिए आपको जो अब सैलरी दी जाएगी पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेके इक्यासी हज़ार एक सौ दी जाएगी। आपकी एज लिमिट अठारह से लेके सत्ताईस तक आप आराम से अप्लाई कर सकते हैं। अगर हम बात करें सिलेक्शन प्रोसेस की, तो इसके लिए जो पोस्ट निकली है ट्रेन ग्रेजुएट ट्रेनर की, असिस्टेंट टीचर प्राइमरी की, assistant teacher nursery, counsellor, head clerk और पटवारी के लिए। सबसे पहले एक टायर वन और टायर टू में होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। और उसके बाद नेक्स्ट जूनियर असिस्टेंट और लोअर डिवीजन क्लर्क के लिए अगर हम बात करें, इसका भी tier one tier two test होगा, लेकिन इनका अलग से स्किल टेस्ट भी लिया जाएगा, जैसे कि टाइपिंग टेस्ट होता है वो भी इनका होगा। सो उसके लिए आपको तैयारी रखनी है। अब हम बात करते हैं क्वालिफिकेशन की। सबसे पहले हम बात करेंगे पटवारी के लिए। पटवारी के लिए अगर आपने बैचलर डिग्री की हुई किसी भी डिसिप्लिन में तो आपके लिए इसके लिए एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। ट्रेन ग्रेजुएट ट्रेनिंग के लिए अगर आप टीचर के लिए करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको जो है मास्टर्स की हुई है आपने रेलिवेंट सब्जेक्ट में, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। हेड क्लर्क के लिए bachelor degree computer proficiency required है अप्लाई करने के लिए। काउंसलर के लिए आप अगर बैचलर या मास्टर डिग्री की हुई है आपने और अप्लाइड फिजियोलॉजी भी की हुई है तो आप अप्लाई इसके लिए कर सकते हैं। असिस्टेंट टीचर प्राइमरी के लिए tenth plus two diploma elementary में किया हुआ आपने और इसके साथ बैचलर डिग्री है या डिप्लोमा एलिमेंट्री एजुकेशन में किया हुआ है, सी टेट एग्जाम पास किया हुआ है, तो आप एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। जूनियर सेक्रेटरियल असिस्टेंट के लिए आपने टेंथ पास की हुई है, English typing speed thirty five word per minute है और प्लस हिंदी की थर्टी वर्ड पर मिनट है, तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं, आराम से अप्लाई कर पाएंगे। नेक्स्ट हम बात करते हैं कैटेगरी वाइज एप्लीकेशन फ़ी की। आप जनरल ओबीसी से है तो आपको हंड्रेड रुपीज़ पे करने हैं, बाकी किसी भी कैटेगरी को कुछ भी पे नहीं करना होगा। लिंक सारे आपको यहाँ पे दे दिए गए हैं, नोटिफिकेशन यहाँ से क्लिक करके आप डाउनलोड कर पाएंगे। अप्लाई करना स्टार्ट हो गया तो आप आप यहाँ से जो है आप अप्लाई कर सकते हैं पच्चीस जून से। तो ये नोटिफिकेशन रिलीज़ हो चुका है, जल्दी से जाइए, अगर आप एलिजिबल हैं अप्लाई कर लीजिएगा। नोटिफिकेशन पूरा रीड आउट जरूर करिएगा, कुछ चीज़ें अगर मिस हो गई हों तो आप खुद जाके नोटिफिकेशन में भी चेक कर सकते हैं। किसी तरह का कोई भी डाउट है आपको, आप हमें कमेंट कीजिए, हम आपके लिए हर तरह के नोटिफिकेशन लेकर आते ही रहते हैं। सो हमारी वेबसाइट को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और प्लस हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, उससे आपको हर एक नोटिफिकेशन टाइम से मिल जाएगा और समय रहते आप इसके लिए अप्लाई कर पाओगे। सो ये था आज का नोटिफिकेशन, मिलेंगे नई नोटिफिकेशन के साथ नई वीडियो के अंदर, तब तक के लिए धन्यवाद।